Good morning all. आज हम देखेंगे operating system के बारे में कि operating system होते क्या है, उसके कौन-कौन से functions है और उसके types कौन-कौन से हैं। ये मोस्टली सभी एग्जाम में पूछे आते हैं, लेकिन मैं अभी आईटी के सिलेबस के बारे में डिस्कस कर रहा था तो उसमें ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ही हमारा लेक्चर operating system. तो operating system क्या है इसके बारे में सबसे पहले जानेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, operating system is a system software. ये हमारा क्या है, एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है, याद रखिएगा। That act as an intermediate interface between the user and computer. ये क्या है, हमारा इंटरफेस है, कहाँ का, किसके किसके बीच का, यूजर के बीच का और किसका, हमारे कंप्यूटर के बीच का। क्या है हमारा operating system, OS. इसको शॉर्टकट में क्या लिखते हैं, OS लिखते हैं, operating system, ठीक है। And operating system is a system software. ये क्या है हमारा, एक प्रकार से सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है, system software that act as an interface between an a user and a computer, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको। मैं आपको फोटो से समझा रहा हूँ, यहाँ पे एक डायग्राम है, यहाँ देखिए है क्या कि हम सभी यूजर है। यूजर कहाँ है, यहाँ पे है, टॉप लेवल पे, और वो किससे इंटरेक्ट करता है, वो किसी न किसी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से इंटरेक्ट करता है। जैसे कि अगर आप कोई गूगल क्रोम इंटरनेट सर्चिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो आप किससे करेंगे, आप करेंगे गूगल क्रोम से। तो गूगल क्रोम क्या है, एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर टाइप का है, ठीक है। तो आप इसके बीच में इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ से इंटरेक्ट हुए किससे, आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से। फिर एप्लीकेशन सिस्टम क्या करेगा, OS से इंटरेक्ट करेगा। ये OS फिर किससे इंटरेक्ट करेगा, हार्डवेयर से करेगा। तो ये देखिए एक प्रकार का ये यूजर हार्ड एप्लीकेशन से किया, एप्लीकेशन operating system से किया, operating system फिर हार्डवेयर से किया, तो फिर से ये वापस जो हमारा यूजर है जो रिजल्ट लेता है तो वो कहाँ गया है, टॉप लेवल पे। ये कहाँ पे हमेशा होगा, टॉप लेवल पे होगा, ठीक है। वो किससे इंटरेक्ट करेगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किससे इंटरेक्ट करेगा, operating system से करेगा। तो operating system इसलिए कहा जा रहा है कि operating system क्या है, एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। A interface between the user and user of a computer and a computer hardware, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम आते हैं आगे कि operating system का गोल क्या है। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि operating system का गोल क्या है। तो पहले यहाँ पे देखिए, control and execute यूजर्स एप्लीकेशंस प्रोग्राम, किसी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना, उसको कंट्रोल करना, कोई भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना, ये सभी इसका मेन रोल्स है, ठीक है। Make the computer system convenient to use, आरामदायक बनाना यूजर को, ताकि आप इजीली वे कंप्यूटर को यूजर फ्रेंडली के माध्यम से यूज कर सकें। इसके बाद is the solving of the user problem, user का जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना। अगर आप मैथमेटिकल प्रॉब्लम कर रहे हैं या जो भी आप प्रॉब्लम्स लाए हैं उसको सॉल्व करना ही हमारा OS का मेन रोल्स है, ठीक है। Use the computer hardware in a efficient manner, जो भी हमारा हार्डवेयर रिसोर्सेस है, चाहे हार्ड डिस्क में मेमोरी स्पेस है या जो भी है आपका, उसको सही ढंग से यूटिलाइज करना। ऐसा नहीं है कि मेमोरी वेस्ट करना, ऐसा कुछ भी नहीं है। operating system का ही काम है कि उसको सही ढंग से एग्जीक्यूट कराना, पूरे प्रोग्राम को, पूरे जो भी हम यूजर operating system को यूज कर रहे हैं, सभी चीज़ को सही ढंग से चलाना ही OS का काम है, ठीक है। operating system, OS ये मतलब कि operating system. अब इसके बात करेंगे functions कौन कौन से हैं, तो ये देखिए function of the operating system में पहला आता है processor management. Processor, processor management is an execution unit in which program operate, ठीक है। इसी के माध्यम से हमारा कोई भी प्रोग्राम क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है, ऑपरेट होता है। The operating system determine the status of the processor and process select a job and its processor. मतलब कि इसी का काम क्या है कि कौन से जॉब हमारा पहला प्रोसेसर होगा, प्रोसेस करेगा, ये कौन काम करेगा, तो हमारा OS ही करेगा, यानी कि प्रोसेसर मैनेजमेंट ही इसका मेन रोल्स है। यहाँ पे आगे आगे और भी बहुत सारे रोल्स है जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे, ठीक है। Allocate the processor to process, allocate करना किसको, प्रोसेसर को, कि आप ये काम को करो, ठीक है। ये किसका काम है, प्रोसेसर मैनेजमेंट का, ठीक है। And deallocate the processor after the process is complete, काम करना है तो कौन करेगा, OS करेगा। उसको प्रोसेसर को अलॉट करना वो प्रोसेस को, ठीक है। उसके बाद जब काम वो फिनिश हो गया तो उससे क्या है, deallocate the processor after the process is complete, जब प्रोसेस खत्म हो जाएगा तो उसको डीलोकेशन करना, ठीक है। Keep track the of processor and status of process, कौन सा काम हो रहा है, कौन सा काम कंप्लीट हो चुका है, ये सभी काम को का देखभाल करना, उसको जानकारी रखना, उसका स्टेटस के बारे में जानकारी रखना, ये कौन काम करेगा, हमारा प्रोसेसर मैनेजमेंट करेगा। Allocate the processor CPU to the process, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगला memory management. मेमोरी के बारे में आपसे डिस्कस कर चुका था अगले, अगले क्लास में कि मेमोरी कितने टाइप्स के होते हैं। तो देखिए an operating system manages the allocation and deallocation of the memory. अगर आपका प्रोसेस हो गया है तो हमारा मेमोरी, रैम के जो भी मेमोरी है या जो भी हार्ड डिस्क है उसको डीलोकेट करना, ठीक है। देखिए an operating system manages the allocation and deallocation of the memory. Memory management refers to the management of the primary memory और मेन मेमोरी। मेन मेमोरी Provides a fast storage that can be access directly by the CPU. हमेशा जो हमारा मेन मेमोरी होता है उससे हम एक्सेस बहुत ज़्यादा हम फास्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए allocate and deallocate the memory. Memory management का क्या काम है? एलोकेट करना किसी प्रोसेसर को, किसी प्रोसेस को, किसी जॉब को मेमोरी चाहिए तो कौन एलोकेट करेगा? हमारा MemoryManagement करेगा, ठीक है। MemoryManagement का काम ही है कि उसको मेमोरी प्रोवाइड करना। जब काम वो कंप्लीट हो जाए तो उसको डिलोकेट कर लेना, मेमोरी को अपने पास रख लेना, ताकि अगला जो भी जॉब आएगा उसको वो मेमोरी आप दे सको, ठीक है। ये काम किसका है? हमारा OS भाई का ही है, ठीक है। अब देखिए, keep a record of which part of the primary memory is used by whom and how much. यहाँ पे क्या है, MemoryManagement के पास ये हमेशा इसको अपने पास रखना है कि कौन सा प्रोसेस किस मेमोरी एड्रेस को ऑक्यूपाई किया हुआ है और कितना ऑक्यूपाई किया हुआ है, ठीक है, और कौन सा हमारा मेमोरी का एड्रेस जो है वो खाली है, ठीक है, ताकि अगला जो भी जॉब आए उसको वो प्रोवाइड कर सके। Distribute the memory while multi processing. हम सपोज दैट कि हम एक साथ मल्टीपल काम कर रहे हैं तो सबको अपना अपना कुछ ना कुछ मेमोरी को देना भी हमारा MemoryManagement का काम है, ठीक है। In multi programming the operating system select which process acquired memory and when and how much memory they get. मतलब कि यहाँ पे यही काम है कि जब भी operating system में मल्टी प्रोग्रामिंग करेंगे तो मल्टी प्रोग्रामिंग के समय हम मल्टीपल वर्क करते हैं एक साथ, तो इसका ही काम है आप जो हमारा operating system में जो MemoryManagement है उसको मेमोरी को देना, ठीक है। अब इसके बाद बात करेंगे डिवाइस मैनेजमेंट। पहला हम बात किए प्रोसेसर मैनेजमेंट, दूसरा MemoryManagement, तीसरा है हमारा device management. There are various input and output device. आपको भी पता है कि हमारे सिस्टम हार्डवेयर में, सिस्टम में बहुत सारे इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस हैं। And operating system control the working of this input and output device. जो हमारा operating system है वो किसको कंट्रोल करता है? हमारे पूरे working input and output devices को वो कंट्रोल करता है। And operating system regulate device connection using the drivers. हमारे सिस्टम में क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ड्राइवर्स हैं जो कि मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इनपुट डिवाइसेस के अलग-अलग ड्राइवर है, ठीक है। तो यहाँ पे device connection using the drivers, this process में require device for their use. अलग-अलग यूज है। अगर आप यूएसबी यूज करना चाहते हैं तो यूएसबी का आपको ड्राइवर पहले से सिस्टम में इंस्टॉल करना होगा, तभी आप उसके वर्किंग को कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, allocate and deallocate device to different process, वही बात है जिस पर आप MemoryManagement को एलोकेट और डीएलोकेट करते थे, सेम यहाँ पे है। Keep record of all the devices, जो भी डिवाइस यूटिलाइज हो रहे हैं उस समय तो उसका ट्रैक करके अपने पास रखना, उसका स्टेटस अपने पास रखना ही हमारा डिवाइस मैनेजमेंट कहलाता है, ठीक है।
Decide which process can be which device can be used and how much. इसको ही ट्रैक करना है डिवाइस मैनेजमेंट को कि कौन सा प्रोसेस किस डिवाइस को कब और कितने समय तक के लिए यूज करेगा, ये कौन देखेगा, हमारा डिवाइस मैनेजमेंट देखेगा। अगला बात करेंगे file management. And operating system keeps track of information regarding the creation, deletion, transfer, copy, storage of file in a organized way. याद देखिए, जब भी हम FileManagement होगा तो ये जो भी ट्रैक करेगा, क्या क्या ट्रैक करेगा, इंफॉर्मेशन, आप कौन से इंफॉर्मेशन को क्रिएट किए हैं, किस फाइल में रखे हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ को, वो कौन से फाइल को आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, अपने पेन ड्राइव में ले रहे हैं, ये सभी चीज़ को कौन रखता है, हमारा FileManagement रखता है, ठीक है। It also maintain the integrity of the data stored in this file, including the file dictionary by the protecting against unauthorized access. मतलब क्या, हमारा FileManagement का ही मेन रोल है कि कोई भी अलग बंदा इसको अनऑथराइज एक्सेस ना कर ले, ठीक है। ये किसका काम है, हमारा operating system में जो FileManagement है ये काम देखता है, ठीक है। Keep track of information, location, use, status, etc. ये देखिए, कीप ट्रैक ऑफ इंफॉर्मेशन, जो भी हमारा फाइल है, ठीक है, उसका इंफॉर्मेशन को रखना, वो किस लोकेशन पे सेव है, आपका डेस्कटॉप लोकेशन पे सेव है या सी ड्राइव में सेव है, सी ड्राइव में है तो कहाँ पे सेव है, किस फोल्डर के अंदर सेव है, ये इसका रखना, यूजेज उसका करना कि कौन सा प्रोसेस उसको यूज कर चुका है, कर रहा है, ठीक है, उसका स्टेटस के बारे में इसको रखना ही हमारा FileManagement कहलाता है। Decide who get the resources, कि कौन उसके resourses को यूज कर रहा है, allocation of the resources, deallocation of the resources. चलिए आगे बात करते हैं security. The operating system provides various techniques which assure the integrity and confidentiality of the user data. It prevent unauthorized access to the program and the data. वही बात, ये हमें क्या है, operating system क्या है, हमें security भी प्रोवाइड करता है आपके डेटा को, आपके डिवाइस को, आपके जितने भी कंप्यूटर में जितने भी काम होते हैं, चाहे वो प्रोसेसर मैनेजमेंट, FileManagement, ठीक है, सभी को क्या करना है, इसको security प्रोवाइड करना है, सिक्योर बनाना ही हमारा operating system का ये मेन फंक्शन है, ठीक है। Protection against unauthorised access through login. अगर सपोज दैट कि आप अपने सिस्टम में लॉगिन आईडी पासवर्ड से सेव करके रखे हैं, ठीक है, कोई भी सिस्टम ओपन करेगा तो क्या उसके पहले उसके पासवर्ड मांगेगा। क्या ऐसा कभी है कि हम पासवर्ड गलत भी डाले और हमारा सिस्टम ओपन हो गया? नहीं, ऐसा नहीं है। तो ये क्या करता है, ये security भी प्रोवाइड करता है operating system, ठीक आपका जो है कोई भी एक्सेस ना कर सके। Protection against By the keeping firewall activity, आपके सिस्टम में एक फायरवॉल होता है, ठीक है, कि ताकि आप कोई भी अनऑथराइज एक्सेस उसको ना लें, ठीक है। वायरस से प्रोटेक्ट करना, आपके सिस्टम में भी एंटीवायरस होता है, डिस्क डिफ्रामेंट होता है, ताकि आपके सिस्टम को फास्ट बना सके। अगला बात करते हैं storage management. Storage management is a procedure that allow user to maximize the utilization of storage device. हमारा operating system का ही मेन फंक्शन है क्या, कि आपके पास जो भी हार्डवेयर डिवाइसेस है, जो भी आपके पास स्टोरेज मैनेजमेंट डिवाइस है, जैसे आपके हार्ड डिस्क, रैम, तो ये सभी जितने भी डिवाइसेस है, स्टोरेज डिवाइसेस है, उसको सही ढंग से यूटिलाइज करना, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना, ये हमारा स्टोरेज मैनेजमेंट कहलाता है। ऐसा नहीं है कि हम सेव कर रहे हैं कोई डेटा तो वो जहाँ मन तहाँ सेव हो जाए, ऐसा नहीं है। वो बिल्कुल एक सीक्वेंशियल के फॉर्म में होना चाहिए और जैसा सेव होना चाहिए सभी का अपना अपना एड्रेस होना चाहिए। जैसे आपके घर का एड्रेस है, उसी प्रकार आप, आप जो operating system में कुछ भी अगर गाना सेव कर रहे हैं, फाइल सेव कर रहे हैं, तो उसका क्या आएगा, कुछ ना कुछ उसका एड्रेस होता है। थ्रू एड्रेस ही हम उसको रिकॉल कर सकते हैं, कॉल बैक कर सकते हैं, ठीक है। It optimize the use of various storage device. इसी का काम है क्या, आप जो भी स्टोरेज डिवाइसेस आप यूटिलाइज कर रहे हैं उसको भी ट्रैक करके रखना, ठीक है। और प्रिवेंटिंग डेटा लॉस, सबसे इंपॉर्टेंट कि आप माने कि हार्ड डिस्क में कोई डेटा स्टोर करके रखे, क्या वो कभी ऐसा है कि वो खत्म हो गया, उसको बचाना है, प्रिवेंट करना है। आप जो भी डेटा सेव किए हैं, जो भी आप फाइल सेव की है, उसको सेव करना ही हमारा स्टोरेज मैनेजमेंट का ये काम है, ठीक है। अगला बात करते हैं error detection. From time to time the operating system check the system for any external threat और मिसलिनियस सॉफ्टवेयर एक्टिविटी। इसलिए जब भी आप इंटरनेट से कनेक्ट करते होंगे तो आपका operating system क्या होता है, अपडेट खोजता है, अपडेट खोजता है ना, ताकि जो भी न्यू operating system है, न्यू फीचर्स है, वो उसमें इंप्लीमेंट कर सके, ठीक है। It's also check the hardware for any type of damage. ये, ये भी चेक करता है कि आपके हार्डवेयर डिवाइसेस में, यानी कि जो भी आपका हार्ड डिस्क है या जो भी है, उसमें कहीं पे बैड सेक्टर तो नहीं आ गया, कहीं पे वहाँ पे वायरस तो अटैक नहीं कर गया। तो ये हमेशा क्या है, हमारे आपके सिस्टम में फायरवॉल ये सब दिए गए हैं जिसका आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। The process display several alert to the user so that appropriate action can be taken against any damage caused to the system. इसलिए आपको कहता है कि बार-बार आपके सिस्टम में कोई न कोई नया नोटिफिकेशन आते रहता है, ताकि आप उसके अकॉर्डिंग आप परफॉर्म अपने वर्क को परफॉर्म कर सकें। कभी भी आपको बोला जाता है कि आप एंटीवायरस इंस्टॉल कीजिए, क्यों? कहीं कहीं operating system को ये पता रहता है कि आपके सिस्टम में वायरस अटैक कर रहा है, ठीक है। इसके बाद जॉब शेड्यूलिंग, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, job scheduling. In a multitasking operating system where multiple program run similarly, The operating system determined which application should run in which order and how much time should be allocated to each application. मतलब क्या कि आप एक साथ मल्टीपल काम कर रहे हैं, ठीक है। तो operating system का ही मेन मोटो है कि कौन सा काम हमारा पहला शेड्यूल होगा, पहले परफॉर्म होगा, कौन सा सेकंड में परफॉर्म होगा, कौन थर्ड परफॉर्म होगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग उसको क्या करना है, प्रोसेस को ऑक्यूपाई करना है, प्रोसेसर देना है, उसके अकॉर्डिंग ही हमारा MemoryManagement करना है। ये जॉब शेड्यूलिंग ही हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, in a multitasking operating system where the multiple program run on a similar way, ठीक है। The operating system determines which application should run in which order. इसको ही करना है कि कौन सा एप्लीकेशन पहले रन करना है, कौन सा सेकंड में रन करना है, कौन सा थर्ड में रन करना है, और how much time should be allocated to each application, किसको कितना समय देना ही हमारा यहाँ पे जॉब शेड्यूलिंग का वर्क है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं types of operating system. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये जो है टाइप्स एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ देखिए, an operating system is a well organized collection of a program that manages the computer hardware, है ना। इसके बाद देखिए क्या है, it is a type of system software. ये क्या है हमारा, जब भी बात करेंगे operating system क्या है, ये हमारा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। That is responsible for the smooth functioning of the computer system. इसी का काम क्या है, हमारा सिस्टम जो है वो क्या है, स्मूथ चले। An operating system perform all the basic tasks like the managing file, process, memory. आपको अभी functions के बारे में बताए थे ना, जितने भी functions है ये सभी काम कौन करेगा, जितने भी types of operating system है सभी का ये काम है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके operating system के types का। पहला है batch operating system, distributed operating system, time sharing operating system, real time operating system, network operating system, embedded operating system, ठीक है। ये यहाँ पे और भी types है, लेकिन मैं यहाँ पे मोस्टली जो फंडामेंटल types है मैं उसके बारे में आपसे बात कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला है बैच operating system. बैच, आप नाम ही समझ में आ रहा है, बैच। बैच मतलब क्या, एक ग्रुप, ग्रुप को क्रिएट करना और उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराना, उसी के द्वारा आपको जॉब और या प्रोसेस को एग्जीक्यूट कराना ही हमारा बैच operating system है। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। The user of a batch operating system do not interact with the computer directly. किसी में भी कंप्यूटर से वो डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करता है। कैसे इंटरेक्ट करता है वो आपको मैं बताया कि यूजर सबसे पहले हार्डवेयर किससे करेगा, एप्लीकेशन से करेगा। एप्लीकेशन किससे करेगा, OS से करेगा। OS किससे करेगा, हार्डवेयर से करेगा। तो कहीं भी हमारा जो है operating system डायरेक्ट कंप्यूटर से इंटरेक्ट नहीं करता है with the help of application.
ये क्या करता है, operating system इंटरेक्ट करता है। तो देखिए, the user of the batch operating system do not interact with the computer directly, the similar job are group together. इसमें क्या होता है, जो भी सिमिलर टाइप का होता है, ठीक है, उसको क्या किया जाता है, ग्रुप किया जाता है। वही देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, the similar job are group together into the batch with the help of some operator and this batch are execute one by one. Batch are executed one by one based upon the first come first serve principle. Batch operating system allow one program at a single time. यहाँ पे देखिए फोटो है, ये देखिए यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ जॉब है, पर्सन एग्जीक्यूट करा रहे हैं, ठीक है। ये ऑपरेटर के माध्यम से क्या, इसको क्या करा दिया जाता है, बैच बनाया जाता है। सिमिलर टाइप ऑफ जॉब को एक जगह रखा गया, जो ये सिमिलर टाइप के जॉब है इसको एक जगह रखा गया, ठीक है। अब ये बैच क्या है, बैच ग्रुप ऑफ जॉब है। क्या है बैच, क्या है, ग्रुप ऑफ जॉब है। ये जो ग्रुप ऑफ जॉब है इसको क्या होगा, अब फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, मतलब कि जो बैच पहले क्रिएट होगा उसको पहले एग्जीक्यूट कराया जाएगा, ठीक है। ये बैच का प्रोसेस कंप्लीट, उसके बाद सेकंड बैच, फिर थर्ड बैच, फिर फोर्थ बैच। अगर यहाँ पे different type of multiple job है तो जो फर्स्ट पहला आया, यानी कि यहाँ पे किस प्रिंसिपल पे काम कर रहा है, यहाँ देखिए on the based of on the first come first serve principle, ये first come first serve principle पे काम करता है हमारा कौन सा बैच operating system. देखिए execution time taken for similar job is higher, ठीक है। Multiple user can be share batch system, managing large work becomes easy in batch system, the ideal time for a single batch is very less. अगर मानो कि एक सिंगल बैच है, ठीक है, सिंगल बैच यानी कि सिंगल जॉब, उसका कोई भी मैच नहीं कर रहा है, तो उसको क्या होगा, उसका टाइम टेकन होगा, क्योंकि पहला जो जॉब एग्जीक्यूट होगा फिर सेकंड करेगा, फिर थर्ड करेगा, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के कारण। इसलिए सिंगल जॉब होना यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा डिफिकल्टी है, वो टाइम टेकन है। इसके बाद बात करेंगे डिसएडवांटेज के बारे में। डिसएडवांटेज क्या है, it is hard to debug batch system. ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है कि बैच सिस्टम को आइडेंटिफाई करना अगर कोई आपका एरर आता है। If a job fails, then the other job have a wait for unknown time till the issue is resolved. देखिए मोस्ट डिसएडवांटेज क्या है, अगर कि कोई बैच जो है हमारा एरर आ गया, यहाँ पे क्या हो गया, एरर आ गया, तो बाकी बैच जो है हमारा ये वेट करेगा। कब तक वेट करेगा, जब तक इसके प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया जा सकता। जब इस प्रॉब्लम को सॉल्व होगा तब ये नेक्स्ट बैच को एग्जीक्यूट करेगा, फिर वो नेक्स्ट बैच को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। Batch system are sometime costly. ये क्या होता है, किसी कभी-कभी ये बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, कॉस्टली होता है, कभी-कभी ये बहुत ही ज़्यादा टाइम टेकन भी होता है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं।
बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूटेड operating system के बारे में। तो देखिए, the distributed operating system are also known as loosely coupled system. बहुत ही ज़्यादा important. In distributed operating system have various system and all this system have their own CPU. सभी जितने भी सिस्टम होगा ना डिस्ट्रीब्यूटेड operating system में, सभी के पास क्या होगा, अपना सीपीयू होगा। क्या होगा, अपना सीपीयू होगा, ताकि वो अपने सिस्टम को सही ढंग से यूटिलाइज कर सके। CPU, main memory, secondary memory and resources. This system are connected to each other using a shared communication network. लेकिन क्या होगा, सबके पास अपना अपना सीपीयू है, लेकिन सभी एक दूसरे से क्या होगा, कनेक्ट होगा। ठीक है, सभी एक दूसरे से कनेक्ट होगा जितने भी सिस्टम होंगे। इसके बाद देखिए, each system can perform its task individually. सभी अपने काम को क्या करेगा, स्वयं करेगा। कोई ऐसा नहीं है कि ये काम के लिए दूसरे के पास भेजेगा। क्यों नहीं भेजेगा? क्योंकि सभी के पास अपना सीपीयू है। अपना सीपीयू है यानी कि वर्क अपने से काम कर लेगा। The process communicate with one another through various communication line. अगर एक दूसरे से कम्युनिकेट करना है बाय चांस, ठीक है, रिसोर्सेस को शेयर करना है, तो क्या है, सबके पास अपना एक कम्युनिकेशन मीडिया है, थ्रू सभी एक दूसरे सिस्टम से क्या है, कनेक्ट है, तो एक दूसरे से वो लिंक कर लेगा। ठीक है, अब एडवांटेज में बात करें, failure of the one will not affect the another network communication. अगर मानिए कि एक सिस्टम जो है हमारा काम नहीं कर रहा है, ये पहला वाला काम नहीं कर रहा है, तो क्या ये पूरा सिस्टम हमारा हमारा फेल्योर हो जाएगा? नहीं, ये काम करेगा। सिर्फ एक सिस्टम काम नहीं कर रहा है, एक सीपीयू काम नहीं कर रहा है, ये दूसरे से इजी वे कम्युनिकेट कर सकता है। लेकिन बैच operating system में क्या था कि अगर एक कोई भी बैच में अगर कोई एरर आ गया तो वो काम नहीं करेगा, सेकंड उसके सेकंड वाला बैच काम नहीं करेगा, जब तक इसको रिजॉल्व नहीं करेंगे तब तक वो आगे प्रोसेस नहीं होगा। Electronic mail increase the data exchange speed. जो भी हम मेल ईमेल कर रहे हैं तो वो क्या होगा, फास्ट रेट में एग्जीक्यूट होगा। Resources are being shared, यहाँ पे रिसोर्सेज क्या है, जो भी आप एक दूसरे को रिसोर्सेज शेयर करना चाहते हैं वो आराम से हो जाएगा। Load on host computer reduce, यहाँ पे क्या होता है आप बैच operating system में कि आपका operating system एक ही रहता है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि सबके पास अपना सीपीयू है, तो लोड सम लोड जो है हमारा सीपीयू का, किसी एक सीपीयू का, वो क्या होगा, कम हो जाता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सब अपना अपना काम कर रहा है तो कहीं भी लोड की जरूरत ही नहीं पड़ा, सब अपना अपना काम प्रोसेस खुद कर लिया। ठीक है, delay in data process reduce. अब यहाँ पे क्या होता था बैच operating system में डिले होता था। अगर single operating system single job है तो वहाँ पे क्या होगा, डिले हो जाता है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, अगर सिंगल टाइप ऑफ जॉब है तो कोई एक सीपीयू जो है वो उसको एग्जीक्यूट करा देगा।
डिसएडवांटेज का बात करें तो देखिए the setup cost is high. क्यों? क्योंकि इसके पास सभी के पास अपना अपना सीपीयू है, सभी के पास अपना मेमोरी है, तो वही मेमोरी और बाकी सब जितने भी रिसोर्सेज को परचेस करने में बहुत हाई कॉस्ट होता है, ठीक है। Software used for such system is highly complex, इसमें सभी के लिए अपने पास आपको operating system होना चाहिए। Failure of the main network will lead to failure of the whole system. अगर सपोज दैट ये कम्युनिकेशन नेटवर्क है, अगर ये फेल हो गया तो क्या एक दूसरे से रिसोर्सेज को शेयर करेगा? नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि एक दूसरे का कम्युनिकेशन ही ब्रेक हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा रहा था डिस्ट्रीब्यूटेड operating system का। डिस्ट्रीब्यूटेड operating system को और किस नाम से जानते हैं? तो लूजली कपल्ड सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना है। अब बात करेंगे time sharing operating system. In time sharing operating system multiple people at various terminals can use a program at a same time, ठीक है। टाइम शेयरिंग और multitasking is logically extension of multi-programming processor time which is shared among multiple users. Similarly is termed as the time sharing. मतलब क्या है कि टाइम शेयरिंग मतलब ये है कि multiple people at various terminal, अलग-अलग जगह पे बहुत सारे पीपल बैठे हुए हैं और एक सेम टाइम पे, ठीक है, वो क्या कर रहा है, रिसोर्सेस को ले रहे हैं, रिसोर्सेस ले दे रहे हैं, ठीक है। तो इसी को क्या कहेंगे, टाइम शेयरिंग, है ना। यहाँ पे देखिए, in time sharing operating system multiple people at various terminals, terminals मतलब क्या, डिफरेंट लोकेशन, टर्मिनल्स मतलब different location, can use a program, क्या कोई भी प्रोग्राम को यूज कर रहा है क्या एट ए सेम टाइम। जैसे कि अगर हम बात करें, आप I R C T C app use कर रहे हैं, ठीक है, जब तत-, आप तत्काल टिकट कर रहे हैं तो तत्काल टिकट में क्या है, जब आप सिंपल नौ या दस बजे आपका जब भी एसी का बुकिंग होता है या स्लीपर टिकट के बुकिंग होते हैं, आप सेम टाइम पे आदमी कोई अदर अदर स्टेट में बैठा हुआ सेम टाइम में क्या होता है, I R C T C के ऐप को यूज कर रहा है। जब ये यूज कर रहा है तो क्या हो रहा है, I R C T C application utilize हो रहा है ना, तो वह ये किसका एग्जाम्पल है, हमारा टाइम शेयरिंग का है। Provide the advantage of quick response, ठीक है, avoid duplication of software, reduce CPU idle time, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे डिसएडवांटेज। देखिए disadvantage of time sharing operating system, it cause a problem while reliability, data and user problem have less security and integrity. मतलब कि यहाँ पे हैकिंग का भी चांस है, आप पेमेंट कर रहे हैं तो हो सकता है आपका ऑनलाइन के समय आपका पेमेंट फंस जाए, ठीक है। The problem of data communication, it use a lot of system resources. यहाँ पे हमारा सिस्टम का क्या इंटरनेट कंजम्पशन होता है, बहुत सारे सिस्टम रिसोर्सेज यूटिलाइज होते हैं।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं रियल टाइम operating system के बारे में। रियल टाइम operating system जिसको कहते हैं आर टी ओ एस, क्या कहते हैं? Real time operating system, R T O S is an operating system that run multi thread. Multi thread मतलब क्या? Multiple work application and can meet real deadline. Most RTOS include a scheduler, resources management, device driver. Due to the, this quality, these are used in real time situations. For example, in miscellaneous missile, missile system, robotic etc. यहाँ पे क्या होता है, रियल टाइम एक ही समय में मल्टीपल सिस्टम जो होते हैं वो वर्क करते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है, hard real time operating system. In this time the time constant is very short and strict. Even second of delay is not acceptable. मतलब कि यहाँ पे क्या अगर, अगर आपका एक भी सेकेंड अगर हमारा सिस्टम जो है काम डिले कर रहा है तो वो हमारा सिस्टम पूरे सिस्टम को फेलियर हो जाता है। जैसे कि आपका जब मिसाइल सेटलमेंट होता है, ठीक है, मिसाइल लॉन्चिंग होते हैं, तो वहाँ पे ये सब सिस्टम का यूटिलाइज किए जाते हैं। Software real time operating system, in this the time constant is not so short and strict. Advantage का बात करें, there is a maximum utilization of device and resource. यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डिवाइसेस एंड यूटिलाइजेशन का यूज किया जाता है। This system are almost error free. ये जो होता है टाइम शेयरिंग, ये हमेशा जो सिस्टम होता है ये एरर फ्री होता है, एकदम फास्ट काम करेगा सुपर कंप्यूटर की तरह। ठीक है, memory allocation is a best handle. यहाँ पे मेमोरी थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं होगा, जो भी काम होगा वो सही ढंग से होगा, सही मेमोरी यूटिलाइजेशन होगा। डिसएडवांटेज अगर बात करें तो लिमिटेड टास्क, मतलब क्या यहाँ पे लिमिटेड टास्क को परफॉर्म करने के लिए किसी खास सिस्टम को लगाया जाता है। Use heavy system resources, complex algorithm, यहाँ आपका जो एल्गोरिदम होता है, ठीक है, सॉफ्टवेयर होता है, वो बहुत ही ज़्यादा कम्प्लेक्स होता है। Device driver and interrupted signals, thread priority. अब अगला बात करेंगे network operating system. In this operating system various system are connected to the server. या क्या होता है, नेटवर्क जहाँ भी बात करें तो वहाँ पे सर्वर और बाकी चीज का हम बात करेंगे। तो in this operating system are connected to a server. यहाँ पे क्या होता है, नेटवर्क operating system हमेशा सर्वर से कनेक्ट होगा। It allows the system to share resources such as file, printer, application, etc. Some popular network operating system are Novell, NetWare, Linux, IBM, etc. जब भी होगा तो ये किससे होगा, सर्वर से कनेक्ट होगा। और जब भी सर्वर कनेक्ट होगा, सर्वर कनेक्ट मतलब सर्वर क्या कि आप इसको कहीं से भी किसी भी फाइल को, किसी भी रिसोर्सेज को, किसी भी प्रिंटर को, किसी भी हार्डवेयर डिवाइसेस को इजीली एक्सेस कर सकते हैं। इसी को क्या कहते हैं, network operating system, N O S, network operating system. ठीक है, इसमें भी है peer to peer network operating system, allow user to share network resources saved in a common accessible network location. Client provide user to access the resources through a server.
एडवांटेज का बात करें तो इसमें क्या होता है, सेंट्रलाइज सर्वर होता है और वो हाईली स्टेबल होता है। Security is server manage, ये सिक्योर भी प्रोवाइड करता है। अपग्रेडेशन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी, जो भी न्यू टेक्नोलॉजी आ रही है उसे अपग्रेड भी करना होता है। रिमोट एक्सेस दिया जाता है आपके सिस्टम को, कहीं भी आप फाइल को कहीं से भी आप प्रिंटर को एक्सेस कर सकते हैं। डिसएडवांटेज का बात करें तो high cost of buying and running a server, high cost लगता है यहाँ पे। Dependency on the centre location for operation, highly maintenance भी होता है यहाँ पे, regular maintenance update are required. तो ये आपका मोस्टली operating system के types है। अगला बात करेंगे embedded operating system. Embedded operating system aims to perform the currently specific task regularly that help the device operate. An embedded operating system often has limited features and functions. यहाँ पे embedded का जब आप बात करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, limited हो गए हमारे functions, ठीक है। Advantage, it is decided to a particular job so it's it fast, ठीक है। Low cost, this consume less memory and very less resources, ठीक है। अगला बात करेंगे तो ये हमारा था आज का operating system के types.